तब प्रभू अपने बड़े अधुत अश्यर कर्म को आपके जीवन में दिखाएंगे प्रभू येश्यु मसी के नाम से इनके जीवन की हर एक रुकावट हर एक बाधा येश्यु नास्री के नाम से दूर हो जाए हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है यदि आप प्रात्न करवाना चाहते हैं तो प्रैस सेंटर में कॉल करें हम आपके लिए प्रात्न करेंगे धन्यवाद प्रेजलोड दोस्तों हम आपका स्वागत करते हैं आज सुभे की प्रातना में और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि प्रभ्येश्य मसी आपके रास्ते की हर एक रुकावट को दूर करेंगे आपके रास्ते की हर एक बाधा को प्रभ्येश्य मसी दूर करेंगे हो सकता है आप अपने जीवन के ऐसे समय से होकर गुजर रहे हो जब आपके रास्ते में रुकावटे हो बाधाएं हो आपको समझ नहीं आ रहा कि आप कैसे इन रुकावटों को इन बाधाओं को पार कर पाएंगे ये बहुत कठिन आपको जान पड़ता है असंभव आपको लग रहा है और हो सकता है इसलिए आप निरास भी हैं दुखी भी हैं चिंतित भी हैं परिशान भी हैं रात को नीन नहीं आरी दिन अच्छा नहीं गुजर रहा क्यों क्योंकि मन में केवल एकी बात है ये जो रुका आईगी या फिर ये समस्या कैसे मेरे जीवन से दूर होगी ये परिशानी कैसे मेरे जीवन से दूर होगी हो सकता आपके मन में इस परकार के अनेक विचार चलते हों तो आज सुभह में परमेश्यो का वचन आपको उत्साइद करता है प्रभू आप से वादा करते हैं कि प वचन हम लोग पढ़ेंगे पहला Samuel उसका 12 अध्याई और 16 पद जहां पर कुछ इस परकार से लिखा है इसलिए अब तुम खड़े रहो और इस बड़े काम को देखो जिसे यहुआ तुम्हारी आँखों के सामने करने पर है आमेन दोस्तों यहां पर परमेश्यो का वचन कहता है Samuel लोगों को उद्शाइद करता है और उनसे कहता है इसलिए अब तुम खड़े रहो तुम केवल खड़े रहो तुमें कुछ करने के आउशकता नहीं है इस रुकावट को हटाने के लिए इस समश्या पर विजही होने के लिये तुमें कुछ करने के जौरत नहीं है तुम उस विश्वास में इस तिर बने रहना है और जब तुम इस परकार से विश्वास में स्थिर बने रहोगे, विश्वास में खड़े रहोगे, परमेशर पर निर्भर रहोगे, तब परमेशर तुम्हारे जीवन में अद्बुत अश्यरे कर्म को करेगा, उस काम को तुम देख करना चाहूंगा यदि आप प्रभु पर निर्भर हो जाते हैं हर एक काम के लिए यदि आप प्रभु पर निर्भर हो जाते हैं उस समस्या से बाहर निकलने के लिए यदि आप उस पर भरोसा रखते हैं स्थिर हो जाते हैं उसमें विश्वास में तब परमेश्र के अधवु रुपकारियक को, जो आपके आँखों नहीं देखा, आपके कानों नहीं सुना, ऐसे बड़े अद्वुत अश्यर कर्म को आप अपने जीवन में देखोगे, क्यों? क्योंकि आप पूर्ण रूप से परमेशर पर निर्भर हो गई हैं, आप पूर्ण रूप से उस पर डिपे नहीं ये निर्बर होने का मतलब नहीं है निर्बर होने का मतलब है उस पर भरोसा रखना और अपने जीवन के परतिदिन के कामों को करते रहना और वही है जो आपके सामने की रुकावटों को दूर करेगा उन बाधाओं को दूर करेगा उन समश्याओं को दूर करेगा आपक की आज्याओं पर चलेंगे तब प्रभू अपने बड़े अधुत अश्य कर्म को आपके जीवन में दिखाएंगे तो उस पर भरोसा रखें उससे प्रात्ना करते रहें निश्य प्रभू आपको इस समश्य पर विजय ही करेगा निश्य प्रभू आपके जीवन की इस 695 धन्यवाद समीको जैमसी की मेरा नाम अधेस यादव है मैं नाला सुपाराव से बोला हूं महाराष्ट से मेरी गवाई ऐसा है कि मेरे साले का सालेजी के लड़के का नौकरी जो है एर फोर्स में लग रही थी पर किसी कारण के वज़े से लड़के का जो है मेटकल में प तो उसे प्राथना करवाया अमरिता सिष्टर से और पीके बर्दर के प्राथना केंद से दूसरी बार मेटकल हुआ और बच्चे का भी लड़के का सेलेक्शन हो गया है और इसलिए मैं प्रभी इसु को लाक लाक और को धन्यवाद देता हूं और प्रभी इसु मस्ती अमर प्रभी इसु मस्ती का धन्यवाद करते हैं आज के इस नए दिन इस नए सुभा के लिए मैं आशा करती हूं खुश है आप आनंदित है और प्रभु में मगन है बड़े ही अद्भुत रीती से परमेशर आज आपके जीवन में कारे करने जा रहे हैं तो आईए मिलकर हम प् प्रभु में प्राथन करती हूं कि पिता जैसे तु भला है अपनी भलाईयों को तू अपने बच्चों पर दिखा मेरे खुश है उनके जीवन में उस भलाई को परमेशर तू प्रकट कर मेरे खुश है और आज का दिन परमेशर तेरे लोगों के लिए अद्भुत रीती से होने पाए परमेशर तेरी इच्छा योजना आपके बेटे बेटियों के जीवन में पूरी हो पिता आज हमारे साथ जितने भाई बहन उपस्तित है येश्य मसी उससे पहले प्रभु तू हमारे मद्ध्य उपस्तित है और धन्यवाद करते हैं तेरी होली प्रेजंस के आत्मा के अभी शेक से भर जाए होली जुम्बिस होने पाई येश्य मसी के नाम से तैंक यू फादर लॉड मैं धन्यवाद करते हैं इस सुभा में प्रभु धन्यवाद हम इस बात के लिए करते हैं रात भर में आपने बहुत अच्छे से संभाला अच्छी नीन से सुलाय और आज का नया दिन दिखाया प्यारे प्रभु हम जीवित हैं इस बात के लिए धन्यवाद और आज के दिन में हम चाहते हैं पिता आपकी इच्छा पूरी हो धन्यवाद करते हैं जिस प्रकार आज की सुभा में आपने वच्छन से बात चीत किया हाँ परमिश्वर आप लोगों के जीवन में कारे करते हैं पिता आप उनके लिए कारे करते हैं प्रभु जी आपका वच्छन कहता है परमिश्वर कि सच में आपके लोग उस कारे को देखें जो आप उनके मध्य में करने पर हैं मेरे प्रभु तैंक यू फादर लॉड तैंक यू फादर लाज उ बड़ी बात के लिए धन्यवाद करते प्रभू, आज तेरे लोग तयार होने पाएं पिता, आज तेरे लोग तयार होने पाएं पिता परमेश्वर, उन कारियों के लिए, उन अद्बुत कारियों के लिए, जो आप उनके जीवन में करने चाहरे हैं, प्रभू, आज आप इन रुकावट, हर एक बाधा येशु नास्त्री के नाम से दूर हो जाए प्रभू आप इनकी सहता करे कि इन सारी रुकावटों से आगे निकल कर तेरी इंप्रशन्स और तेरी महिमा करने पाए प्रभू जी, तैंक यू लॉड आप इनकी प्रभू आप इनकी सहता करे प्रभू कि ताकी जो मुसीबत सामने है, जो रुकावट सामने है उसे फेस करते वे, प्रभू येशु उससे बाहर निकल कर, प्रभू ये तेरी महिमा को करने पाए पिता थैंक यू लॉड जीजूस, थैंक यू फादर धनेवाद करते प्यारे प्रभू, इनके परिवारों में जो रुकावटे हैं, येशु के नाम से दूर होने पाए, इनके बच्चों के जीवर में जो रुकावटे हैं, येशु के नाम से दूर होने पाए, इनके परसनल measure Lord Father, thank you Lord Father, thank you Jesus, you are the great, you are the great, you are the great Holy Father, because you are our provider, प्रभू आप इनके provider है, आप इन्हें पिता परमेश्वर provide कराए, आप प्रभू येश्व उन सारी बातों के लिए इनके इंतिजाम करें, ताकि प्रभू जब इनके सामने रुकावट आए, तो प्रभू से face करते वे, प्रभू उन सारी रुकावट से जब ये बाहर निकले, तो प्रभू वो एक बड़े गवाह के रूप में उठ खड़े हो कर तेरी प्रशन सा करें, प्यारे प्रभू जी, पिता मैं में आपके कानों तक पहुँची है, और आप उत्तर देने वाले परमेश्वर हैं, हाँ प्रभू, जब पिता, लाल समुद्र प्रभू इस्राइलियों के सामने एक बहुत बड़ी रुकावट थी, प्रभू, आपने वहाँ पर उनकी साहता किया, आज भी प्रभू, आप वही आस्चेरे कर्म करने वाले परमेश्वर हैं, अपने लोगों के जीवन में कारे करें, प्रभू जब इनकी मैरेज होने में रुकावट आती है, प्र इक्जाम कॉलिफाइड करने के बाद भी प्रभू बहुत से रुकावटे हैं, प्रभू इन सारी रुकावटों को आप दूर करें, प्यारे परमेश्व पिता, मेरे प्रभू, मैं प्रातन करती हैं, यदि दुस्ट के दौरा प्रभू कोई भी रुकावट इनके जीवन मे प्रभू येश्व के नाम से उसे कैंसल आउट करते हैं, तैंक यू फादर, इस समय प्रातन करती हैं प्रभू जितने लोग बीमार हैं पिता, येश्व मसी के नाम से प्रभू उन्हें अच्छा स्वास्त दे, येश्व के नाम से सारी बीमारियों को रद करते हैं, तेरा वच्चन प्रोक्लेम करती हूं पिता, ये शुके नाम से छोटे बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए, बुजर्गों के लिए, क्योंकि तेरा वच्चन उनके लिए कहता है, मैंने आप तुम्हारी दुरबलताओं को ले लिया, और बिमारियों को उठा लिया, प्यारे प्रभू आज के दिन में जहां कहीं भी तेरे लोग जाए, जिस भी काम पर हाथ लगाए, वो काम सफल हो, और जहां कहीं ये जाए, तेरी सुरक्षा इनके साथ में हो, तेरे सुरक्दूतिन की रक्षा हिवाज़त करें प्रभू, और प्रातना है प्रमेशर, गलत प्रभू आप इने बचाएं परमेशर, पिता, तेंक यू लॉड, होली स्पिरिट आप इने गाइड करें, जो भी फैसले हैं, सही फैसला लेने में परमेशर, आप इनकी मदद करें, धनेवाद करतें प्यारे प्रभू, आज का दिन इनके लिए बहुत सारी खुशियों को बहुत सारे आनन्द को इनके जीवन मिलाए, शांती को इनके जीवन मिलाए, और प्रभू इनके मनों कामना पूरी होने पाए पिता, जितने भाइवें सेवाकारियों में हमारे साथ शामिल होते हैं पिता, उन्हें बढ़ाएं पिता, क्योंकि वो आपके राज्जे के प्रभु येशु जो बोया है उससे उत्तम वो काटे प्यारे प्रभु कोई भी घटी कमी उने नहों कोई भी प्रभु कर्जदार ना बने उनके जीवन में किसी भी प्रकार की घटी कमी नहों वरन ये भाई-बहन प्रभु और आगे बढ़ते जाए उचाईयों पे मांते हैं और सब के जीवनों में कारे कर रहे हैं पिता धने वाद देते हैं कि आप आपने हमारी प्रात्ना हां और आमीन में उत्तर दिया है येशु के नाम से विंती को मांगते हैं आमीन आमीन और आमीन